Subscribe to our channel and press the bell icon. प्रिय विद्यार्थी मित्रों, sir Abdul Sattar Khan YouTube channel में आपका स्वागत है। 9th Hindi Lokwani साहित्य की निष्कपट विधा है डायरी। प्रश्न उत्तर और स्वाध्याय देखेंगे। पहला प्रश्न है, पाठ के आंगन में संजाल पूर्ण कीजिए, डायरी विधा का निरालापन। जीवन के अंत अंतद्वंद्व वजनाओं, पीड़ाओं, यातनाओं, दीर्घ अवसाद के क्षणों में अपने आप को स्वस्थ, मुक्त एवं प्रसन्न रखने की प्रक्रिया प्रक्रिया है डायरी। डायरी लेखन में विषय वस्तु का कोई बंधन नहीं होता। आत्म प्रकटीकरण की सादगी से युक्त विधा है डायरी। डायरी पारदर्शक व्यक्तित्व की पहचान होती है। उत्तर लिखिए, क्रोनोलॉजिकल आर्डर इसे कहा जाता है कालानुक्रम योजना को। अर्थ लिखिए, अवसाद, उदासी, दस्तावेज, लिखित विवरण। लिंग परिवर्तन कीजिए, लेखक, लेखिका, विद्वान, विदुषी। भाषा बिंदु, निम्नलिखित वाक्यों में कारक पहचान कर तालिका में लिखिए। किसी ने आज तक मेरे तेरे जीवन की कहानी नहीं लिखी। मेरी माता का नाम इति और पिता का नाम आदि। वे सदा स्वाधीनता से विचरते आए हैं। अवसर हाथ से निकल निकल जाता है। अरे भाई, मैं जाने के लिए तैयार हूँ। अपने समाज में ये यह सबका प्यार बनेगा। उन्होंने पुस्तक को ध्यान से देखा। वक्त महाशय वक्तृत्व देने को उठ खड़े हुए हैं। वाक्य चिन्ह आणि कारक का नाम। किसी ने आज तक तेरे जीवन की कहानी नहीं लिखी। चिन्ह ने नाम करता। मेरी माता का नाम इति और पिता का नाम आदि है। का संबंध है, ये कारक का नाम संबंध। वे सदा स्वाधीनता से विचरते आए हैं। चिन्ह है से और कारक का नाम है करण। अवसर हाथ से निकल जाता है, से ये आ, अपादन अपादान है। अरे भाई, मैं जान के लिए तैयार हूँ। अरे भाई, ये संबोधन है। अपने समाज में यह सबका प्यारा बनेगा। में ये अधिकरण है। उन्होंने पुस्तक को ध्यान से देखा, को ये कर्म है। वक्ता महाशय वक्तृत्व देने को उठ खड़े हुए, को संप्रदान। मौलिक सृजन, डायरी लेखन में व्यक्ति का व्यक्तित्व झलकता है। इस विधान की सार्थकता स्पष्ट कीजिए।
उत्तर, डायरी व्यक्ति के द्वारा लिखी गई एक व्यक्तिगत अनुभव और भावनाओं का संग्रह है। डायरी लिखते समय व्यक्ति अपनी उलझनों, भावनाओं को ज्यों का त्यों व्यक्त करता है। अपनी तमाम खुशियों और गमों के बारे में हम सबको नहीं बता सकते, पर डायरी के साथ हम अपनी सभी भावनाएं बांट सकते हैं। डायरी डायरी लेखक के व्यक्तित्व का आईना होती है। डायरी लेखक के विचार, उसका चिंतन, चीज़ों को देखने का नज़रिया सब हम डायरी में से जान सकते हैं। डायरी अपने भीतर उसके रहस्यों को समाये रहती है। लेखक डायरी में अपने अच्छे बुरे सभी अनुभव और विचार बिना किसी संकोच के व्यक्त करता है, क्योंकि वह जानता है कि डायरी अमृत और विष दोनों को अपने अंदर समाहित कर लेगी। अतः ये कहना एकदम उचित होगा कि डायरी लेखन में व्यक्ति का व्यक्तित्व झलकता है।